आप लोगों को दिखाता हूं देखो इतना ज्यादा इंजन और निकल रहा है इस जगे पे यह देखो कितना ज्यादा निकल रहा है और यहां पर मैं इसे खोलते हैं चलो पाना से इसे इस बोलकम बाहर निकालते हैं और यहां पे जो इसके दोनों बोल्टों में वह ने खोल तो हैलो दोस्तों कैसे हो आप सब मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहो मेरा यूटूब चैनल टेकनोज बाइक विलोग तो यह मेरे पास हीरो की पैसन प्रो बाइक है और इस बाइक में और लीकिज की प्रोब्लम है बहुत जादा इंजन से और लीक कर रहा है तो चलो मैं आप लोगों को सबसे पहले और दिखाता हूँ यहां पर साइड स्टैन पर मैंने खड़ी किया और यहां पर इंजनल गिर गया बुंद का बुंद टपक जाता है इस तरीके से देखो इंजन अल ही है साइड स्टैन पर मैं इसे लगा देंगे आदा एक गंटे बाद इं करा इस निचे के तरह स्टैन पर लगा देते हैं हमारी बाइक का इंजन अल होना स्टैन ऑख कर एक हो दोजाद हो थमयारी लिक अहनल हें पर मैं किस जगह बाइक प्राइक जमीन बुआजना कर देना है अब रगर परोगों बेट बंढ कर देना है इस तरिके चराम बढी चलना है अब गाड़ी लिताऊए और आप प्रॉब्लम नेकर बाइक को यह तो इसके लिए टेंशन ना है थोड़ा प्टोल यह तो ज्वाड़ को इस तरिके का नग रागे थितना जाफ म्सцеुई ने तुर्फितंगे में, मैं पाक प ecosystem को ही आया धुराख फजर्भाय में, मैं गया है av Death भाइक यह ने बड़ने डिखते हुआ हुआ है भीनियो यह विश्याब की तुर्फित फ रैंध टाहिषू है और बहुत अच्छे से लिख और गड़ा से जो तो काझ क अज़गूकर करूल grace provides नियुहे को अच्छे से लिक कर रहा है विक्सोट दॉत Swm पूरो यहां से और से बोल्ड ज़िए का एक भड़ लग़या लगाई घ्रिव ग्रहो है और यह हमारा oil bolt, जिससे हमारा oil drain होता है, तो इन डोनों bolt को हमको खोलना है, क्योंकि दोनों bolt से oil leak कर रहा है, साध मुझे ऐसा लग रहा है, तो मैं इसका oil leak कर रहा है, प्रॉपर बंद करके आप लोगों को बताऊंगा और दिखाऊंगा किस तरीके से हम इसे बंद कर रहा है, और यह वाला bolt खोल देना है, जो हमारा oil drain का bolt है, इसे खोल देना है, यह tight तो full खोल रहा है, लेकिन फिर भी oil leak कर रहा है, मतलब समझे आप लोग, slip नहीं है bolt, फिर भी oil leak कर रहा है, क्यों कर रहा है, चलो देखते हैं, खोलते हैं, कुदी समझ में आ जाएगा भी आप लोग पर नीचे रख लेता हूं, उसके बाद इसे निकाल लेता हूं बाहर, तो अभी हमने जितना oil था वो निकाल लिया, अब नहीं गिर रहा है, थोड़ा ताड़ा गिरता है, ज्यादा नहीं गिरेगा, अब यहाँ पर जो इसमें हालत है, वो मैं आप लोगों को दिखाऊंग किस तरीके से निकल रही है, उसी तरीके से हम लगा देना है, तो इसमें तो इसमें लगे हुए है, अब इन दोनों बोल्ड से oil क्यों लीक कर रहा है, चलो यह चेक करते हैं, यहाँ पर इसमें लगे हुए है, साथ इसकी टाइमिंग चैन खराब होगी, इसी वज़े से यह अलग से लगा ही जाती है, जब ठाइमिंग चैन अवाज करती है, अगर आपको ठाइमिंग आवाज खरस तो आप काफियात तक खतम होगी, बाकी अभी हमको यह पूरा क्लीन करना है, जितना भी निकल रहा है, जितना भी दिकरा पूरा क्leader क्लीन कर लेते हैं और उसके इसमें यह भी आप लोगों को बता दे रहा हूं यह देखो बॉंड वगारा जो लगाई हुई है यह बॉंड वगारा नहीं लगाना चाहिए अब यह जो है इसके वाइसर में प्रोब्लम है यह देखो कटा हुगा पूरा वाइसर आप लोगों को नजर और होगा और गढ़ा तो जो तो इसके दोनों वाइसर है वो मैं क्लीन करके आप लोगों को अब हम दिखाऊंगा और आप लोगों को इस में वाइसर पोखीया बढ़ता हम पतलता है एक पारेशा、 ही कन आर दो चुमपो नियुक accepts को किनौल डिला न करें को एक अचे एफ यह एफ पोग के तो इसे कोसे तूम कि बारेशार रेता इसना हम पहरे डिल्स कुछ कुछ सबस्परयों हमी लोगारव बेसे बढ़Ins Studer, इसे उम अब आप लोगों को दिखाने के लिए अब देखो इसमें गड़े देखरों कि इतने जादा पड़े हुए है यह देखो पूरा वाइसर खराब हो चुका है इस वाज़े से हमारा उयल लिक कर रहा है क्योंकि इसमें गड़े पड़ चुके है और यहां पर डब भी गाया यह यह देखो पूरा uaisar ही खराब लग लग रहा है ऐसा है लगी नहीं रहा कि यह कहीं से वाइसर अभी भी सही है पूरा वाइसर खराब हो चुका है जो इसका है आयल वाले बोलका तो यहां पर मैं इसे लगा के दिखाता हूं यह देखो इसमें गड़े देखो कितने जादा वाइसर हैं पढ़े हुए है इनी कि जरीये से हमार एक तरप घड़ा हो चुकigraph इसमें इसमें से भी ऑल लीग कर रहा है इसमें पूरे में वाइसर में गड्या पड़े हुए हैं नय वाइसर आप लोगों को दिखाते हैं इंब की दो ओईसर हैं मicano यह उइल ब३ड़्ट वाला है और यह हमारा टैमिड़ वाल तो तीन 3-6 रुपय के वाइसर हैं यह लगा देना अगर आपका ऐल लेकिज प्रोब्लम कर रहा है बोल्ड से बोल्ड अगर सिलिप नहीं है तो आप लोग वाइसर चेंज करके लगा तो आपका ऐल लेकिज 100% बंद हो जाएगा यह वाइसर दोनों देखो आप लोग कितना ज्यादा इसमें आप लोगों को नजर आ रहा होगा यह देखो इसका जो मतलब गोला टाइप है इसका पूरा गोला है और पुराना वाल है उसका गया बढ़ गया है यह देखो तिर्चा मिर्चा पता नहीं कैसे वाइसर हो चुका है टाइट कर करके अब यह यहां पर लगेगा यह अब इन्हें लगाते हैं और आप लोगों को प्रॉपर दिखाएंगे आप लोग वीडियो पर बने रहना वीडियो का लाइक नहीं किये तो वीडियो का लाइक जरूर कर देना यहां पर इसे हम लगा लेते हैं यह आयल बोल का हो गया और यह जो बड़ा वाइसर फोड़ा हो जाएगी वाइसर हमने लगा दिया अब इन दोनों बोल को कुछ भी नहीं लगाना है अगर आपका यह वाला बोल्ड सिलीप है तब आप लोग बोल्ड वगएरा यूज कर लो और अगर आपका बोल्ड टाइट हो रहा सिलीप नहीं है तो आप लोगों को वाइसर थेंज नहीं सब्सक्र दीजिए फुल टाइट करेंगे अगर जयाना है दोनों फूल टाइट कर रहा हूं छसी का तो यह उस्यूद्र पातब है, अप लोगों बैजे game मार लग जा शीना पहते है पाने से आप लोग अपना लेकिज नीचे से जो किरता है साइड स्टैन पर लगाने पर बंद हो जाएगा बाकि चलो अब इस बाइक को हम खड़ी करते हैं खड़ी कर दिया बाइक हमारी खड़ी हो गई है और अब मैं इसे एक घंटा खड़ी रखूंगा एक घंटे के बाद वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को प्रॉपर जमीन में भी दिखाऊंगा ऑल गिरा या नहीं कि इससे पहले तो देखा था आप लोगों ने कितना जादा गिरा था बाकि अभी हमारी बाइक एक घंटे से खड़ी हुई है एक घंटा हो चुका है प्रॉपर मुझे औ अब यहां पर आप लोग देखो जमीन में एक बूंद भी इंजन गिरा हुआ नहीं देखेगा आप लोगों को और यहां पर दिखा देता हूं चलो यहां पर भी देखो जिस तरीके से हमने क्लीन किया था उसी तरीके से क्लीन है ना बोल्ड पे बोल्ड पे एक जड़ा से क्लीन है एक गंटे के बाद अगर यहां से लीकेज होता तो अब तक हो जाता और नीचे भी गिर जाता दोनों बोल्ड आप लोग देख ले दोनों बोल्ड बिल्कुल क्लीन है तो इस तरीके से हमने इस बाइक का और लीकेज की जो प्रॉब्लम थी वह हमने बंद किया इसम तो आप लोग मुझे कमेंट्स करके जरूर बता देना और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना तो चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में